Hello everyone, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Pupil teacher में। आज की वीडियो काफ़ी खास वीडियो होने वाली है, जिसमें हम CTET दिसंबर 2021 में जो हमें दो अलग-अलग भाषा पूछी जाती है, यानी कि लैंग्वेज 1 और Language 2 पे आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। आप लोगों को जैसा कि पता है कि CTET की परीक्षा अब हमारी दिसंबर में होने वाली है, जो कि ऑनलाइन मोड पे होगी। इसमें हम लोगों से दो अलग-अलग भाषा पूछी जाती है, जिसे हम Language 1 और Language 2 के नाम से जानते हैं। अगर आप CTET की परीक्षा में पेपर 1 में भी अपेयर हो रहे हैं या पेपर 2 में अपेयर हो रहे हैं, आपको फॉर्म फिलअप करते हुए दो अलग-अलग भाषाओं का चयन करना पड़ता है। और जो फॉर्म फिल करने की आखिरी डेट अभी है वह है 19 अक्टूबर। अगर आप लोगों ने अभी तक फॉर्म फिलअप नहीं किया तो आप जल्दी से फॉर्म फिलअप कर लीजिए और साथ ही साथ फॉर्म फिल करने से पहले इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। देखिए, आप लोगों के दिमाग में एक सवाल आता है कि हम Language 1 कौन सी चूज़ करें, हम Language 2 में क्या फिल करें और साथ ही साथ कौन सी भाषा हमारे लिए ज़्यादा आसान होगी। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को ये बता देना चाहती हूँ कि जिस भाषा में आपका कमांड ज़्यादा अच्छा है आप उसे यहाँ पे Language 1 की तरह लें और जिस भाषा में आपका थोड़ा सा कम कमांड है वो आप Language 2 की तरह लें। अगर हम मार्क्स वेटेज की बात करें तो ये जो हमारा Language 1 हमसे पूछा जाता है, यानी कि जो हमसे प्रथम भाषा पूछी जाती है, ये भी आपकी कितने अंकों की होती है, ये भी आपकी 30 मार्क्स की होती है, 30 अंकों की ये पूछी जाती है। और साथ ही साथ यहाँ पर जो आप Language 2 यहाँ पे फिल करते हो, Language 2 यानी कि जो आप द्वितीय भाषा का चयन यहाँ पे करते हो, ये भी आपका 30 अंकों का पूछा जाता है। इसके अलावा आप लोगों का एक और डाउट होता है कि क्या हम CTET की परीक्षा में पेपर 1 में या फिर पेपर 2 में हम क्या दोनों भाषा सेम ले सकते हैं। जैसे कि अगर मुझे हिंदी ज़्यादा अच्छे से आती है तो मैं Language 1 भी हिंदी लूँ, Language 2 भी हिंदी लूँ, आप ऐसा नहीं कर सकते। फॉर्म फिल करते हुए आपको Language 1 अलग लेना पड़ता है और Language 2 अलग लेना पड़ता है। अब आपके दिमाग में एक और सवाल होगा कि हमें कितनी भाषाओं में से यहाँ पे चयन करने का ऑप्शन मिलता है। तो CTET की परीक्षा में हमें 20 अलग-अलग भाषाओं का ऑप्शन दिया गया है। 20 भाषाओं में से आप कोई एक भाषा जो है यहाँ पे Language 1 या फिर Language 2 की तरह ले सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो Language 1 के जो क्वेश्चन होते हैं उसे किस तरीके से विभाजित किया गया है, इसको जरा देख लेते हैं। Language 1 को यहाँ पे 15 और 15 में यहाँ पे विभाजित किया जाता है। अब देखिए, ये जो 15 नंबर होते हैं आपका Language 1 में, इसमें यहाँ पे हमसे एक यहाँ पे गद्यांश जिसे हम पैसेज के नाम से जानते हैं ये पूछा जाता है, और साथ ही साथ एक यहाँ पे काव्यांश जिस, जिसको हम पोएम के नाम से जानते हैं यह हमसे पूछा जाता है। इसके कितने कितने प्रश्न पूछे जाते हैं? पैसेज के हमसे 9 प्रश्न पूछे जाते हैं, जबकि पोएम के हमसे यहाँ पे 6 प्रश्न पूछे जाते हैं। और इस पार्ट में हम लोगों के लिटरेरी आइटम, ग्रामर यानी कि व्याकरण, ये सारी चीज़ें भी ऐड की जाती हैं इन्हीं पैसेज के बीच में से। ये ज़रूरी नहीं है कि पैसेज में से दिया हुआ हर क्वेश्चन पैसेज पे ही आधारित हो। ग्रामेटिकल क्वेश्चन, इसके अलावा अलंकार, फिगर ऑफ स्पीच, ये सारी चीज़ें भी यहीं पे डाली जाती हैं। इसके अलावा जो बाकी के 15 नंबर हैं, ये हमारी पैडागॉजी यानी कि शिक्षा शास्त्र पूछा जाता है, जिसका एक फिक्स सिलेबस हम लोगों को दे रखा है। अगर हम आगे बढ़ें तो देखिए यहाँ पे ये तो हमने बात कर दी कि लैंग्वेज 1 में हमसे क्या पूछा जाता है। अगर हम Language 2 की बात करें तो ये भी हमसे 30 अंकों का पूछा जाता है। फिर आप कहेंगे कि फ़र्क क्या है, तो देखिए छोटा सा डिफरेंस है जो आपको दिख जाएगा। सबसे पहला फ़र्क है लेवल का। जैसा कि मैंने कहा कि जो भाषा आप प्रथम भाषा की तरह लेंगे उसका लेवल थोड़ा सा अप आएगा एज कंपेयर टू Language 2। इसके अलावा अगर हम देखें तो यहाँ पर ये भी 15 और 15 में विभाजित किया जाता है। अब इस 15-15 को किस तरीके से आगे तोड़ा जाता है इसको देखिए। यहाँ पर Language 1 के अंदर हमसे एक यहाँ पे गद्यांश और एक काव्यांश पूछा जाता था, यानी कि एक पैसेज और एक पोएम पूछी जाती थी। जबकि Language 2 के अंदर आपसे जो 15 नंबर का ये सेक्शन है इसमें हमसे दोनों के दोनों यहाँ पे गद्यांश पूछे जाएंगे, यानी कि दोनों के दोनों यहाँ पे आपसे पैसेज पूछे जाएंगे, जो कि अगर हम देखें तो इस पार्ट से थोड़ा सा इजी माना जाता है। और अगर हम इसके एक प्रश्नों की बात करें तो 8 प्रश्न यहाँ से और 7 प्रश्न हमारे यहाँ से पूछे जाते हैं, मतलब पहले पैसेज से 8 प्रश्न और दूसरे पैसेज से 7 प्रश्न। इसके अलावा जो बाकी 15 नंबर है इसकी हमसे यहाँ पे क्या पूछी जाती है, इसकी हमसे यहाँ पे पैडागॉजी पूछी जाती है, जिसका एक फिक्स सिलेबस जैसा कि मैंने बोला आप लोगों को दिया हुआ है। साथ ही साथ यहाँ पे फ़र्क कहाँ पर आ जाएगा, हम अगर Language 1 ये लेते हैं या फिर Language 2 कोई भाषा लेते हैं तो देखिए सबसे पहला फ़र्क तो लेवल का है। इसके अलावा यहाँ पर हम लोगों का ऑनलाइन एग्ज़ाम होने वाला है। ऑनलाइन परीक्षा की वजह से आपको अब ये क्वेश्चन जो है वो स्क्रीन में पढ़ने पड़ेंगे। और हमारे सामने एक एग्जाम्पलर रिलीज़ किया गया है Ctet के ऑफिशियल वेबसाइट पे, जिसमें हमें लैंग्वेज के बारे में तो नहीं बताया गया, पर बाकी जो सब्जेक्ट हैं उसके प्रश्न यहाँ पर डाले गए हैं, जिससे हमें ये पता चला है कि क्वेश्चन जो है वो लेंदी होने वाले हैं। अगर ये क्वेश्चन लेंदी होने वाले हैं तो आप लोगों को थोड़ा सा टाइम लग सकता है इन प्रश्नों को रीड करने में, इन प्रश्नों को करने में। तो देखिए आप लोगों को करना क्या है, आप लोगों को अपनी रीडिंग हैबिट भी बढ़ानी है। अगर आप रीडिंग हैबिट बढ़ाएंगे तो फटाफट रीड करके आप क्वेश्चंस के आंसर दे पाएंगे। तो इन बातों का आप यहाँ पे ध्यान रखेंगे। साथ ही साथ मुझे एक और सवाल यहाँ पे पूछा जाता है कि हमने Language 1 ये सब्जेक्ट भर दिया, Language 2 हमने ये सब्जेक्ट भर दिया, हम कौन से पार्ट वाले क्वेश्चन पेपर में करेंगे।
जैसे कि मैं यहाँ पे अपना ही उदाहरण ले रही हूँ। मान लीजिए कि मैं यहाँ पे Ctet की पेपर वन की परीक्षा देने वाली हूँ और पेपर वन में मैंने फॉर्म फिल करते हुए यहाँ पे Language 1 जो है मैंने यहाँ पे हिंदी ले लिया और Language 2 जो है मैंने यहाँ पे इंग्लिश ले लिया। अब देखिए हमें पेपर में कौन से पार्ट वाले प्रश्न करने पड़ेंगे, खास करके हम यहाँ पे पेपर वन की यहाँ पे बात कर रहे हैं। तो देखिए अगर आप हिंदी को Language 1 लो तो आपको पार्ट फोर की जो हिंदी होगी वो आपको यहाँ पे करनी होगी, आप दूसरे पार्ट की नहीं कर सकते। इसके अलावा अगर मैंने Language 2 यहाँ पे इंग्लिश लिया है तो आपको पार्ट फाइव की जो इंग्लिश होगी जिसमें खास लिखा होगा Language 2 वो आपको करना होगा। अगर मैंने फॉर्म फिल करते हुए Language 1 हिंदी लिया है, Language 2 मैंने इंग्लिश लिया और गलती से मैंने परीक्षा में क्या किया, Language 1 में मैंने इंग्लिश के क्वेश्चन कर दिए और Language 2 में मैंने हिंदी के क्वेश्चन कर दिए, तो इसका परिणाम क्या होगा, आपके 30 और 30 ये पूरे ये जो 60 अंक हैं यहाँ पे आपके पेपर में कट जाएंगे। तो इस चीज़ का आपको ख्याल रखना है कि आप यहाँ पे Language 1 और Language 2 जो फॉर्म फिल करते हुए जो भाषा का चयन करें वही प्रश्न आप पेपर में वहाँ पे अटेम्प्ट करेंगे। और पेपर में आपको जो पैटर्न है ये मैंने आपको बता दिया कि पैडागॉजी किस तरीके से, इसके अलावा पैसेज और पोएम हमारी Language 1 में और दो पैसेज हमारी Language 2 में पूछी जाती है। अब फिर से वही सवाल, हम कौन सी भाषा लें अगर हमने फॉर्म फिल नहीं किया है, तो देखिए जिस भाषा में आपको लिटरेरी आइटम, ग्रामर वो ज़्यादा अच्छे से आती हो वो आप Language 1 लें, क्योंकि इसमें ये चीज़ ज़्यादा पूछी जाएगी। जबकि Language 2 में अगर आपको रीडिंग हैबिट अच्छी है तो दो पैसेज आपको करने हैं जिसके क्वेश्चन जो हैं वो Language 1 के कंपैरिजन थोड़े आसान होते हैं। देखिए ये दोनों सेक्शन कम मार्क्स का नहीं है, दोनों के दोनों सेक्शन आपका तीस तीस का है, यानी कि 150 नंबर के पेपर में आपके 60 अंक के तो आपसे भाषा ही पूछी जा रही है। तो आपको यहाँ पे अच्छा खासा स्कोर करना है अगर आप एक अच्छा खासा मार्क्स यहाँ पे लेके आना चाहते हैं। I hope आप लोगों के जो डाउट रहे हैं लैंग्वेज को लेके वो आप लोगों के क्लियर हुए होंगे। आज के इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगी अगले वीडियो में। आप चाहें तो मेरे साथ telegram group पे भी जुड़ सकते हैं जिसका link मैंने डिस्क्रिप्शन में शो किया हुआ है। साथ ही साथ CTET दिसंबर 2021 की तैयारी हम लोगों ने शुरू कर दी है। अगर आप लोगों ने मेरी वीडियो नहीं देखी तो आप लोग प्लेलिस्ट सेक्शन में जा सकते हैं। जो अभी की रिसेंट वीडियो है वो हमारी CTET दिसंबर 2021 की हैं। आप लोगों को I hope वो वीडियोस पसंद आएंगी। आज की इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगी अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.